तो हेलो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको Periodic Table जो कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चैप्टर वन है उसके बारे में बताऊंगा कि इसमें कौन-कौन से टॉपिक और क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो आप कृपया इसको लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर भी कर दें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो Periodic Table को हम लोग दो सेक्शन में पढ़ते हैं, टेबल एंड configuration जिसकी जिस, जिस, जिसको आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा और नेक्स्ट वीडियो में आपको पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताऊंगा। तो पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ जो कि नीट के हिसाब से बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं से क्वेश्चन ज़्यादातर आते हैं। एटॉमिक साइज इसमें हम लोग पढ़ेंगे, ई ए पढ़ेंगे, I P पढ़ेंगे और ई एन पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो आज मैं आपको डिटेल्स केवल पहले वीडियो पहले टॉपिक के बारे में बताऊँगा, टेबल एंड configuration. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो पहला कंसेप्ट आपको मैं बता देना चाहता हूँ, ये क्वेश्चन एनसीईआरटी से उठाया गया है। Total number of transitional elements periodic table में कितने होते हैं, तो इसका आंसर आपको ट्वेंटी स्क्रीन पे दिख रहा है। दूसरा एक और इंपॉर्टेंट असर्शन है जो कि एम्स में पहले पूछा जाता था, ये भी एनसीईआरटी से उठाया गया है और एक नोट दिख रहा है आपको। तो नोट में आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि टोटल एक सौ अठारह एलिमेंट डिस्कवर्ड हो चुके हैं और हम लोग Periodic Table में एक सौ बारह पढ़ते हैं। तीसरा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको दिख रहा है कि टिपिकल एलिमेंट्स किसको कहते हैं, तो सिक्स थर्ड पीरियड के एलिमेंट जो कि सोडियम टू क्लोरीन होते हैं उनको टिपिकल पीरियड्स कहा जाता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो। तो चलिए आगे अब
दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है ब्रिज एलिमेंट्स कौन कौन से होते हैं। तो according to modern concept periodic table में केवल तीन एलिमेंट्स ब्रिज एलिमेंट्स होते हैं, लिथियम, बेरिलियम और बोरॉन। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि rarely separated elements periodic table में कितने होते हैं, तो टोटल फिफ्टीन होते हैं। लेंथेनम को मिला दिया जाए और टोटल लेंथेनॉइड्स जो कि चौदह होते हैं तो टोटल फिफ्टीन हो गए। मेटलॉइड्स कौन कौन से होते हैं, तो उसके लिए मैंने आप लोग के लिए एक निमोनिक बनाया जिसको आप लोग याद कर सकते हैं। स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, बोले शिवजी ऐसी तेरी आत्मा गीत सब पीकर गाए, तो इसको आप लोग याद कर लीजिए, आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आएंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो क्लासिफिकेशन आता है। तो क्लासिफिकेशन हम लोग Periodic Table में दो प्रकार के क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं। एक होता है बेस्ड ऑन configuration जो कि इस वीडियो में मैं आपको बात बताऊंगा, और बोर्स क्लासिफिकेशन में आप, आपके चार टॉप चार क्लासिफिकेशन आते हैं। तो बेस्ड ऑन configuration में आपका एस ब्लॉक आ जाएगा, पी ब्लॉक आ जाएगा, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, डी एंड एफ ब्लॉक आ जाएगा। बोर्स क्लासिफिकेशन में नोबल गैस आते हैं, नॉर्मल या रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स, ट्रांजिशन एलिमेंट्स और इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स, ये चारों इंपॉर्टेंट है। तो आज आपको बेस्ड ऑन configuration में बताऊंगा इस वीडियो में।
अब हम बात करेंगे दोस्तों block, period and group number कैसे डिटरमाइन करते हैं। तो उसको हम लोग दो पार्ट्स में बांटते हैं। अगर एटॉमिक नंबर गिवन है तो कैसे डिटरमाइन करना है, और अगर आउटर configuration किसी का दिया हुआ है तो कैसे डिटरमाइन करना है। तो पहला टॉपिक, पहला पार्ट आता है एटॉमिक नंबर दिया हुआ है। तो अगर एटॉमिक नंबर दिया हुआ है, अगर, अगर एलिमेंट एफ ब्लॉक, अगर एलिमेंट 57 से 71 अगर एटॉमिक नंबर शो कर रहा है तो उसका ब्लॉक होगा एफ ब्लॉक, पीरियड नंबर जाएंगे छः और ग्रुप नंबर थर्ड पीरियड होगा। अगर एटॉमिक नंबर 90 टू 103 दिया हुआ है तो उसका भी ब्लॉक होगा एफ, उसका भी पीरियड नंबर होगा सेवन और उसका ग्रुप नंबर भी थर्ड होगा। अगर एटॉमिक नंबर 104 से 112 दिया हुआ है तो उसका ब्लॉक होगा डी ब्लॉक, उसका पीरियड होगा सेवेंथ और वो last two digit atomic number उसको ग्रुप डिटरमाइन कराएंगे।
अब हम बात करते हैं दोस्तों, अगर उस एटॉमिक नंबर को कोई भी एलिमेंट्स उस एटॉमिक नंबर की रेंज में नहीं दिया हुआ है तो क्या करना है, तो हम लोग नेक्स्ट इनर्ट गैस की ओर देखेंगे। तो उसमें हम लोग पीरियड नंबर कैसे डिटरमाइन करेंगे, तो पीरियड नंबर डिटरमाइन करने के लिए आपको उस एलिमेंट उस एलिमेंट का नेक्स्ट इनर्ट गैस देखना होगा, तो उससे आपको पीरियड नंबर पता चल जाएगा। ग्रुप नंबर डिटरमाइन करना है तो उसके लिए मैंने आपको एक फार्मूला यहाँ पे शो किया हुआ है। इसमें आपको करना है क्या, अठारह minus atomic number of next inert gas minus given atomic number, जो एटॉमिक नंबर दिया हुआ है। और ग्रुप नंबर अगर निगेटिव आता है तो उसमें से फिर आपको दोस्तों बत्तीस घटा देना है, तो इससे आपको ग्रुप नंबर पता चल जाएगा। अगर वन टू टू आता है तो एस ब्लॉक होगा, तीन से बारह आता है तो पी डी ब्लॉक होगा, और तेरह से अठारह आता है तो पी ब्लॉक होगा। और ऐसे आप ग्रुप नंबर और पीरियड डिटरमाइन कर पाएंगे। तो अब हम बात करेंगे दोस्तों, अगर एटॉमिक नंबर ना देके आउटर configuration किसी एलिमेंट्स की दिया हुआ है तो कैसे डिटरमाइन करेंगे पीरियड नंबर और उसका ग्रुप नंबर। तो आउटर मोस्ट सेल से हमको पीरियड नंबर पता चल जाएगा। तो यहाँ पे एक एक्सेप्शन आता है, ये आपको याद करना है कि पैलेडियम एक ऐसा एलिमेंट है Periodic Table में जिसका आउटर मोस्ट सेल में 18 इलेक्ट्रॉन्स होता है, तो ये पीरियड नंबर फाइव आता है और आउटर मोस्ट सेल में इसके फोर्थ होते हैं, ठीक है। ब्लॉक कैसे डिटरमाइन करना है, तो किसी भी एलिमेंट्स के लास्ट में अगर एन पी इलेक्ट्रॉन्स दिख रहा है तो आप समझ जाना वो पी ब्लॉक का एलिमेंट्स है। उसका ग्रुप कैसे डिटरमाइन करेंगे, तो उसमें आपको जितने भी पी पी इलेक्ट्रॉन्स है उसमें आपको बारह बस जोड़ देना है दोस्तों। अगर पी इलेक्ट्रॉन्स नहीं दिख रहे तो क्या करना है, तो आपको चेक करना है या तो वो एस ब्लॉक का होगा या तो वो एफ ब्लॉक का। तो एस ब्लॉक के लिए आपको केवल इनर्ट गैस के साथ एन एस configuration देखना है और ग्रुप नंबर डिटरमाइन करने के लिए आपको एन एस इलेक्ट्रॉन काउंट करना है, कितने एन एस इलेक्ट्रॉन है। एफ ब्लॉक के लिए आपको configuration स्क्रीन पे दिख रहा है और उसका ग्रुप नंबर तो आप जानते हैं दोस्तों, थर्ड ग्रुप का वो एलिमेंट्स होता है, ठीक है। अगर ऊपर दिए गए कोई भी configuration आपको नज़र नहीं आ रहे हैं तो आपको क्या करना है, आपको सीधा समझ जाना है कि वो डी ब्लॉक का एलिमेंट्स है। तो डी ब्लॉक के लिए आपको क्या करना है, ग्रुप नंबर कैसे निकालना है उसका, तो number of N S electron जोड़ के N minus one D electron जोड़ देना है दोस्तों। तो यहाँ तक था ये टेबल एंड configuration का टॉपिक एंड होता है। नेक्स्ट वीडियो में आपको नेक्स्ट टॉपिक पढ़ाऊँगा।